Basically this story is about a magician. तो मैजिशियन क्या होता है? मैजिशियन is someone जो मैजिक करे। मैजिक मतलब जादू। तो मैजिशियन कौन हुआ? जादूगर। एक ऐसा इंसान जो जादू करता है, यानी ट्रिक्स करता है। एंड the duck. Duck क्या है? डक तो आपको पता है, डक मीन्स बतख। तो अब हम इस स्टोरी को रीड करेंगे। Mister Pasha is a magician. Mister Pasha एक मैजिशियन है, यानी मिस्टर पाशा जादूगर हैं, वो मैजिक करते हैं। He is a famous magician. वो एक फेमस मैजिशियन है। फेमस यानी जो बहुत ही प्रसिद्ध हो, यानी जिसके बारे में सब जानते हों। Today he is in Raj school. तो जो राज है वो उनके स्कूल में है इस टाइम पर। बच्चों अब आप देखोगे यहाँ पर स्टोरी किस तरीके से है आपकी। एक बॉक्स है, बॉक्स में कुछ लाइंस लिखी हैं और फिर ये बॉक्स को पॉइंट किया गया है एक इंसान की तरफ। जैसे ये मैजिशियन है तो ये डायलॉग जो है वो इसकी तरफ पॉइंट किया है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है जो ये बॉक्स में लाइन है वो एक्चुअल में क्या है? डायलॉग्स हैं। यानी ये जो जिस इंसान की तरफ इसे पॉइंट किया गया है इस इंसान ने ये लाइंस बोली हैं। जैसे कॉमिक बुक्स में होता है, जैसे जिस इंसान की तरफ पॉइंट किया है इसका मतलब वो इंसान ये लाइंस को बोल रहा है, वैसे ही यहाँ पर भी है। तो ये जैसे बॉक्स है इसको पॉइंट किया है मैजिशियन की तरफ, यानी मैजिशियन ने ये लाइंस बोली हैं। वैसे ही जैसे यहाँ राज के ऊपर ये बॉक्स को पॉइंट किया गया है, इसका मतलब ये जो लाइन है, ये जो सेंटेंस है, ये राज ने बोला है। तो अब हम इसको रीड करेंगे। Look, this is a ball and that is my handkerchief. देखो ये एक बॉल है और ये मेरा हैंकी है। ये किसने बोला? ज-, ये मैजिशियन ने, जादूगर ने। Raj put the handkerchief on the ball please. तो मैजिशियन ने क्या बोला कि राज तुम हैंकरचीफ इस बॉल पे रख दो प्लीज़। तो राज ने क्या किया, हैंकरचीफ बॉल पे रख दिया। Now see my magic, I pick up the handkerchief, there is no ball. उसने बोला अब मेरा मैजिक देखो। मैजिशियन ने बोला ये कि मेरा मैजिक देखो, मैंने अपना हैंकरचीफ हटाया और यहाँ पर कोई बॉल नहीं है। तो राज बोला it's an orange. तो वहाँ पर क्या हुआ, उसने राज को बोला कि मैंने बॉल ली है, बॉल पे आप हैंकी रख दो। राज ने उसके ऊपर हैंकी रखा। तो मैजिशियन ने जैसे ही वो हैंकी हटाया, हैंकरचीफ हटाया, उसमें से क्या निकला? ऑरेंज। मतलब जो बॉल था वो गायब हो गया था और उसकी जगह ऑरेंज आ गया था। और सभी बच्चे ये देखकर खुश हो रहे हैं, क्लैपिंग भी कर रहे हैं।
अब यहाँ पर मैजिशियन दूसरी ट्रिक दिखाएगा, यानी एक और बार जादू करेगा। Ali what's in my hat तो अब ये राज की जगह दूसरे बच्चों को बुला रहा है, जिसका नाम है अली। अब ये अली को कहते हैं, अली, मेरी हैट में क्या है? तो अली क्या कहता है? नथिंग इसमें तो कुछ नहीं है। तो मैजिशियन बोलता है put my hat on the table please तो इसने क्या किया? अभी अली को बोला कि आप मेरी हैट को टेबल पे रख दो। अली ने हैट जो है वो टेबल पे रख दी। I pick up my hat oh no there is something under it तो मैजिशियन कह रहा है, मैं अब धीरे धीरे अपनी कैप हटा रहा हूँ। और अली देख रहा है ओ नो इसके नीचे तो कुछ है। It's a hen it's a nice fat hen तो यहाँ पर क्या हुआ? अभी जैसे ही कैप हटाई, उसके अंदर से क्या निकली? हैन यानी मुर्गी निकली। तो उसको देखकर अली डर गया और मैजिशियन कहता है it's a nice fat hen ये बहुत अच्छी मोटी हैन है। तो अभी हम इतना ही पढ़ेंगे। तो मैजिशियन ने दो जादू किए। एक क्या किया उसने? बॉल को गुम करके ऑरेंज ले आया और खाली हैट में से एक हैन निकाली। तो आज हम इतना ही पढ़ेंगे। Thank you.